हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मारुति सुजुकी S-Cross के बारे में। क्या कुछ नया, क्या कुछ खास आपको देखने को मिलेगा। नए S-Cross SUV में आप लोगों को कंप्लीट डिटेल से जानकारी दूंगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। क्रॉसओवर SUV के स्पैन में एक और नया दावेदार मारुति सुजुकी की तरफ से आ रहा है, जिसने पहले भी भारतीय बाजार पर अपना दबदबा बनाया था। जी हाँ, मारुति सुजुकी S-Cross ही वही कार ही जो भारतीय बाजार पे राज करती आ रही है। 2024 में पने नया अवतार के साथ आ रही है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इस गाड़ी के कंपटीशन के बारे में। तो Nexon, Sonet, Creta, Brezza, Asta, Honda की एलिवेट जैसी गाड़ियों के साथ इसका कंपटीशन रहने वाला है। इसी के साथ अगर हम बात करें कि नए इंजन के बारे में तो एक दशमलव चार सिलेंडर का आपको हाइब्रिड इंजन देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि एक सौ उनतीस पी एस की पावर प्रोड्यूस करेगा। पिक दो सौ पैंतीस Nm torque के साथ में सिक्स स्पीड manual और सिक्स स्पीड Torque कन्वर्टर के साथ में आपको इंजन देखने को मिलेगा, जो कि पच्चीस से लेकर तीस kmpl तक का माइलेज निकाल के देगा, आपको दे देगा। वही आपको एक दशमलव पाँच लीटर का ट्राइडेंट टेस्टेड वाला भी इंजन देखने को मिलेगा, जो कि mild hybrid के साथ आएगा। उन्नीस to B H P power एक सौ बाईस एम एम टॉवर के साथ में जो भी आपको सत्ताईस का माइलेज आराम से दे देगा। ये इंजन आपको फाइव स्पीड manual और automatic Transmission के साथ में देखने के लिए मिलेगा। इसी के साथ अगर हम बात करें गाड़ी के features के बारे में तो इस बार आपको बहुत ही बढ़िया लुक S-Cross का देखने को मिलेगा, जो काफ़ी हद तक बीस प्रतिशत आप कह सकते हैं Grand Vitara से मिलता जुलता होगा। ओ L E D, D R L सा आपको देखने के लिए मिलेंगे। तीन सौ साठ कैमरा मिल जाएगा। पैरानॉर्मल सनरूफ, आर सत्रह के नए बड़े alloy wheel आपको मिलेंगे। साथ ही साथ में पीछे कनेक्टिंग टेल लाइट्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। इसी के साथ चलते हैं गाड़ी के अंदर और बात करते हैं नई S-Cross के इंटीरियर के बारे में। तो नए S-Cross में आपको सबसे पहले हम बता दें कि इसमें दस इंचेस का म्यूजिक सिस्टम आपको देखने को मिलेगा, जो कि वायरलेस ऑटो और Apple CarPlay सपोर्ट करेगा। साथ ही साथ में वायरलेस चार्जिंग भी आपको गाड़ी में देखने के लिए मिल जाएगी। चार स्पीकर्स, चार ट्विटर के साथ में ये न्यू सिस्टम आपको मिलेगा। इसी के साथ में अडॉप्टिव cruise control भी आपको इस बार गाड़ी मिल जाएगा। लेवल दो एड्स के साथ गाड़ी आएगी। सेफ्टी फीचर की बात करें तो पैसेंजर की सुरक्षा के लिए इसमें ड्यूल एयरबैग, ई बी डी के साथ ए बी एस और रियर पार्किंग सेंसर जैसे फीचर सभी वेरिएंट में स्टैंडर्ड देखने को मिलते हैं। लॉन्च की बात करें तो अक्टूबर तक आपको देखने को मिल जाएगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching. अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।